आप सभी का स्वागत है सक्सेस की 98 में और ये SSE का 10 प्लस 2 CHSL का सिकन सिफ्ट 19 मार्च का जो है वो हो चुका है और जो भी क्वेस्टन आपको सक्सेस की 98 देता है वो पूरा जिन्यून मैं देख रहा है दो 3 जगह कुछ गलत करवाये जा रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ लेकिन जो भी क्वेस्टन आपको यहाँ पर मिलते हैं पूरा एक्जेक्ट जो आपके एक्जाम में बन रहा था ठीक है और मैं हमेशा बोलता हूँ इसका पूरा PDF आपको सक्सेस की 98 के टेली ग्राम के चैनल पर मिल जाएगा जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है ठीक है ना और एक बात आप सभी को बोल दूँ हर सिफ्ट का पूरा 25 कोस्टन तो नहीं मिल पारा लेकिन कुछ कोस्टन छुड़ जा रहे है दो-तिन कोस्टन छुड़ जा रहे है तो वो थर्ड सिफ्ट का जब अनलाइस करूँगा तो उसमें जो कोस्टन छुटे हुए वो मैं वहाँ पर डाल दूँगा ताकि आप वो कोस्टन भी कवर कर पाओ थर्ड सिफ्ट वाले कोस्टन में ठीक है तो देखते हैं आज का पहला कोस्टन हमारे सामने क्या निकल कर आया था तो जो पहला कोस्टन था नो डाउट सभी बोलेंगे भया यही कोस्टन आपके एक्जाम में आज का था कोस्टन था कि राजास्थान में लोकसबा सीट कितने हैं तो सभी को पता है ये 25 है कितने हैं राजास्थान में लोकसबा सीट तो 25 रास्थान में लोकसबा जो सीट है अगला क्वेस्ट आया था हमारे सामने, सहित अकैडमी आवार्ड सी 2019 में किसको मिला है वो भी याद रखेगा, हिंदी में बात कर रहा है, तो ये पुरुसकार दिया गया है, किसको नंद किसोर आचार रेको, ये इस बार दिया गया है, हिंदी में सहित पुरुसकार 2019 का, और एक बात याद रखेगा आप सभी, बहुत, मतलब याद रखना है, इनका जो पुस्तक था, किस पुस्तक के लिए एक्जाम में आप से पुछ सकता है, क्योंकि सासी थरूर के उपर दो-तीन बार कुछा गया, घुमा फिरा कर, तो हो सकता है, इनका जो पुस्तक था, उसका आप सभी याद रखेगा, क्या नाम बोलेंगा, अगर एक्जाम में आ गया तो, आप सभी बोलेंगे, छिलते रंग अपनों के, ये जो पुस्तक है, इसके लिए इनको मिला था, ठीक है, तो याद रखेगा, छिलते हुए अपने को होगा, साहित, सौरी, यहाँ पर, हिंद अकैडमी अवार्ड, नंद किसोर आचारी को दिया गया, हिंदी के छेत्र में, ठीक है, अगला प्रस्त हमारे सामने है, स्रिलंका के राष्टपती कौन है, एक्चुल में 99% चांस है, कि आप से राष्टपती ही पूछा गया था, तो क्या होगा, गोटा पाया, राजा पक् स्रिलंका के राष्टपती के उपर कुछा था, तो क्या होगा, गोटा बाया, राजा पक्षा, और अगर पूछ देता है आप सभी से, वहाँ के पढ़ान मंत्री, तो आप सभी बोल दे, महिंदा राजा पक्षा, और अभी वहाँ का बिधान सभा जो है, वो भंकर दिया ग किमोरियल कहां पर है, कन्या कुमारी, तामिल नाडू में, अगला प्रसमारे सामने है, ब्रह्म पुत्र नदी का नाम क्या है तिबबत में, बहुत जन बोल रहे हैं, चाइना में पूछा गया था, लेकिन जो एक्जाम में आज का कुछिस्टन था, वो था, ना कि चाइना तिबबत, याद रखेगा, आज के एक्जाम में जो कुछिस्टन था, वो यह था, ब्रह्मा पुत्र नदी का नाम क्या है तिबबत में, अब देखो बाकी चैनल वाले बोल रहे हैं, चाइना चाइना अब दस लोग आकर बोलेंगे, बहुत चाइना ही पूछा था, लेकिन इतने लोगों को दिया गया है, तो चार लोगों को दिया गया है, एक बात यहाँ पर और आप सबी के साथ डिस्कुस कर दो, ताकि आपका डाउट जो है, वो क्लैरिफाई हो जाए, यहाँ पर याद रखेगा, दो हजार उननीस में जो है, वो चार लोगों को दिया गया है लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं भाईया 2020 पूछा था तो अगर 2020 था तो ये भी याद रखना 2020 में जो है वो साथ लोगों को दिया गया है डाउट किलियर ना? डाउट अपना किलियर कर लीजेगा येने की भाईया आप्शन में भाईया साथ है साथ है तो मैंने कलियर कर दिया है 19 में 4 लोगों को दिया गया था और 20 में 7 लोगों को अगला कुछन आसान कुछन भारत की तेरवे राष्ट पती कौन है? तो आप सभी को पता है चौधवा आप सभी के को गोविन साब जी है तो तेरवे कौन होंगे? इसके पहले पर्णम दा ठीक है पर्णम मुखर जी अगला प्रस हमारे सामने पूछा गया लावनी नित किस राध जुका है? तो ये तो सभी को पता है महारास्टरा अगला कुछन पूछा गया जीतू राए किस खेल से जुड़े हुए है सुटिंग से बहुत पॉपुलर नाम है ऐसा नहीं है कि बहुत अनकॉमन नेम है सुटिंग जगत में इतना बड़ा नाम है मेंस काटेगरी में कि सभी को पता है जीतू राए जो है वो सुटिंग से जुड़े हुए है अगला question पूछा गया दूदा सागर फॉल जो है वो किस राजु में तो ये गोवा में है और किस नदी पर तो मांडवी नदी पर इस नदी का नाम भी आप सबी याद रखना अगला प्रस्त हमारे सामने है लिपू लेक पास ये किस राजु में है एक question आपकी exam में ये भी बना था second shift 19 मार्च का और ये कहां पर है ये उत्तरा खंड में है रोवर्स कब की सुरुवात कब हुई थी 1891 में और ये किस exam में कुछ लग बोल रहा है कि लेकिन था यही कि कब स किस खेल से जुड़ा हुआ है तो आप सभी बोल दीजेगा football तो जो भी question पर doubt है वो question का doubt भी में जो है वो clear करवा रहा हूं आप सभी को हर एक question में अगला प्रस्त हमारे सामने GST के अंतरगत आता है GST जो है वो किन संसोधन के अंतरगत आता है under which amendment bill तो 101 अगला प्रस्त हमा class में कितना बार बोल चुका हूं कितना बार तो आप सभी क्या बोलेंगे 12 जुलाई 1982 को नवाट के chairperson कौन है हर्स कुमार बनवाला headquarter तो आपका मुंबई अगला प्रस्त हमारे सामने है ये तो बच्चों-बच्चों को पता है जो SEC की तयारी नहीं करते वो भी answer दे कर आ ज आई थी तो एक question तो आपका कल ये बन गया था कि इंडिया को semi final में किस ने हराया था तो कल का भी answer न्यूजिलेंड था लेकिन आज आपका पूश दिया कि World Cup में runner-up team कौन थी तो न्यूजिलेंड किस से हारी थी तो England से आप सभी को पता है super over हुआ वो भी match draw हो गया उसके ब आपसे आज पूछा था तो वो क्या होगा आपका न्यूजिलेंड अगला प्रस हमारे सामने यहां पर बहुत जन बोर्डरे sun temple, konark temple, konark temple आपकी exam में नहीं था बहुत जगा आप पढ़ रहे होंगे sun temple, sun temple ये नहीं था exam में question था आपका sword temple ये कहां पर इस्तित है तो ये आपका तामिल नाडू में है ये question आपके exam में था आज के second shift में याद रखिएगा अगर exam में अगर पूछ दे sun temple जो konark temple ये वो कहां पर है तो आप सभी बोल पाएंगे भाईया वो उडिसा में अगर उडिसा में अगर आप पूरी जाते हैं पूरी मंदिर इतना बड़ा मंदिर है भगवान विस्नु का सबसे बड़ा मंदिर है अगर वो पूरी चार धाम म से एक धाम भी आता है अगर पूरी जाते हैं तो konark मंदिर सभी जानते हैं सभी घूमते हैं पूरी जो भी जाते हैं konark temple जरूर घूमते हैं बगल में ही है तो यानि अगर exam में पूछेगा konark temple कहां पर है तो वो आप कहां पर है उडिसा में लेकिन exam में question तो store temple याद एक किताब था आपका कोलेशन इयर बूक या किताब किसके द्वारा लिखा गया है exam में ये आप सभी से पूछा है तो ये किताब लिखा गया है अपने पुर्व राष्टपती पर्णम मुखरजी के द्वारा ठीक है अगला प्रसमस अपसे पूछा है लिथियम का atomic number क्या ह लिथियम का पर्माणू संख्या ये आपसे exam में नहीं पूछा था लेकिन आपको मैं बता दे रहा हूँ इसका answer क्या होगा आपका 3 आपसे पूछा क्या था atomic weight पूछा था exam में atomic number नहीं atomic weight पूछा था लेकिन इसलिए मैंने दोनों चिजी लिख दिया है atomic number आप सभी को पता है hydrogen, helium, lithium ठीक है कितने पर है तीन पर है लेकिन अगर atomic number atomic weight पूछा था तो क्या होगा 6.941U ये आपका सही answer आपके exam में था देखो गलती नहीं कराऊंगा जो भी कराऊंगा exact सही अगला प्रस हमारे सामने computer प्रारंब करने के लिए कौन सा sort की हम लोग इस्तमाल करते हैं ये exam में पूछा गया computer start करने के लिए कौन सा sort की हम लोग start करते हैं तो control प्लस escape ठीक है आपने देखा होगा control तो नीचे होता है left side में और escape उपर में आपने देखा होगा keyboard को बहुत अच्छे तरीके से तो ये थे हमारे 20 से 21 question जो आपके 19 March second shift के मैं आपसे पूछा गया और एक अब आप मैं आप सभी को भोल दूँ जो भी 2-3 question छूट रहे ना मैं 3rd shift का जब question कराऊंगा तो वहाँ पर मैं include कर दूँगा सारे question ताकि हर एक question का collection आप सभी के पास हो और इसका पूरा PDF आप सभी telegram से जाकर download कर लीजेगा telegram पर search मारिएगा success key 98 वहाँ पर आप सभी को मिल जाएगा ठीक है